तो आज की इस वीडियो में मैं बहुत दिनों बाद एक बहुत ही फेमस पोएम को डिस्कस करने जा रहा हूँ, William Butler yeats की पोएम the Second Coming. इसको मैं दोस्तों पहले भी वीडियो बना चुका हूँ इस पर, लेकिन वो ढंग से नहीं बनी थी। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस पोएम में ऐसा क्या खास है जो ये वर्ल्ड फेमस है। इसको ओरिजिनली 1920 में पब्लिश करवाया गया था। बड़ी कमाल की पोएम है। शुरू करते हैं। The Second Coming, Yeats की सबसे फेमस पोएम। इस पोएम से बहुत सारी कोटेशंस भी बन चुकी हैं। पोएम को शुरू करते हैं। मैं आपको इसका मतलब भी समझाऊंगा और ये क्यों लिखी गई, इसके पीछे का क्या बैकग्राउंड है ये भी समझाऊंगा। शुरू करते हैं। तो पोएम शुरू होती है turning and turning in the widening gyre the falcon can not hear the falconer, इन दो लाइनों से। इन लाइनों में पोएट यहाँ पर कहना चाह रहे हैं कि एक पक्षी है, एक बर्ड जिसका नाम है फैल्कन, एक बाज, एक बाज जैसा दिखने वाला पक्षी जो ऊपर आसमान में उड़ रहा है। कैसे उड़ रहा है? गोल गोल, टर्निंग एंड टर्निंग, यानी गोल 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 वो पक्षी हवा में उड़ रहा है और उड़ते उड़ते उसका जो हवा में गोला बन रहा है गोल गोल, वो बड़ा होता जा रहा है। वाइडनिंग का मतलब बड़ा होता जा रहा है, जायर का मतलब गोला। तो गोल गोल वो पक्षी हवा में उड़ रहा है और उड़ते उड़ते उसका हवा में गोला जो है वो बड़ा होता जा रहा है, वाइडनिंग जायर, उसके गोल चक्कर बड़े होते जा रहे हैं। तो अब वो फैल्कन, वो बाज इतना आउट ऑफ कंट्रोल हो गया है कि वो अपने मालिक की, फैल्कनर की बात नहीं सुन रहा। The falcon can not hear the falconer. नीचे खड़ा मालिक, उसका फैल्कनर, उसका बाज पालने वाला बाजीगर, उसे आवाज़ें दे रहा है लेकिन वो उसकी आवाज़ ही नहीं सुन रहा है। इतना मदमस्त हो गया उड़ने में। थिंग्स फॉल अपार्ट, चीज़ें टूटकर बिखर चुकी है। The centre can not hold, अब सेंटर, इन चीज़ों को कंट्रोल करने वाला सेंटर, वो कंट्रोल नहीं रख पा रहा है। Centre can not hold. Mere anarchy is loosed upon the world. Mere का मतलब है यहाँ पर सिर्फ, और इस पूरी लाइन का मतलब है कि चारों तरफ इस दुनिया में सिर्फ तबाही और अराजकता फैल चुकी है। लूज्ड अपॉन the world, इसका मतलब है कि पूरे संसार में फैल चुकी है। एक खून की डार्क रेड लहर इस पूरी दुनिया में फैल चुकी है। The blood dimmed tide is loosed, एक खून की काली डार्क रेड लहर पूरी दुनिया में फैल चुकी है। एवरीवेयर, हर जगह पर फैल चुकी है। The ceremony of innocence is drowned, वो खून की लहर सब जगह फैल चुकी है, तो उस खून की लहर में सब डूब चुके हैं। हर जगह, हर जगह पर वो फैल चुकी है। जहाँ जहाँ इस दुनिया में इनोसेंस की सेरेमनी हो रही थी, जहाँ भी इनोसेंस की सेरेमनी हो रही है, इस लहर ने सबको निगल लिया है, यानी सब डूब गए इस लहर के अंदर। सबसे बुरी बात पता है क्या है? The best lack of conviction. यहाँ पर बेस्ट वर्ड यूज़ किया गया है जो लोग अच्छे लोग हैं। इस लाइन का मतलब यह है कि सबसे बुरी बात यह है कि अच्छे लोगों में विश्वास की कमी है। अगर उनकी आंखों के सामने गलत होता है तो वो देखेंगे, देखेंगे, वीडियोस बनाएंगे, लेकिन कुछ करेंगे नहीं।
लेकिन वहीं बुरे लोग while the worst are full of passionate intensity लेकिन वहीं बुरे लोग worst people full of passionate होकर इंटेंसिटी से क्राइम करते रहते हैं। उनको तो फुल फुल जोश मिलता है क्राइम करने में। जैसे फॉर एग्जांपल अगर कोई लड़का पब्लिक प्लेस पर किसी लड़की के चेहरे पर तेजाब डाल दे तो वहाँ खड़ा हर एक आदमी तमाशा देखेगा, लेकिन कुछ करेगा नहीं। यहाँ पर पोएट बोलते हैं कि surely some revolution is at hand तो अब जब ऐसा सब कुछ हो रहा है तो पोएट यहाँ पर श्योर हैं कि कुछ बहुत ही खतरनाक, बहुत जल्द होने वाला है। पोएट यहाँ पर श्योर हैं कि surely the second coming is at hand poet sure हैं कि Second Coming होने वाली है। तो क्या है ये Second Coming एक बार फिर से पोएट एक्साइटेड होकर बोलते हैं the Second Coming देख लो the second coming hardly are those words out आज तक शायद ही ये वर्ड्स किसी ने कहे होंगे मुश्किल से ही। When a vast image out of Spiritus Mundi troubles my sight. इस लाइन का मतलब यह है कि पोएट यहाँ पर बोलते हैं कि उन्होंने एक सपना देखा है। उनके सपने में एक बड़ी सी इमेज आई है, एक vast image of Spiritus Mundi. देखो कुछ इस टाइप की image. Somewhere in the sands of desert, एक बड़े से रेगिस्तान में कहीं किसी डेजर्ट में रेत ही रेत थी चारों तरफ, रेत के बीचों बीच। उसका शेप कुछ ऐसा था, यहाँ पर पोएट बताते हैं, a shape with lion body, जिसकी बॉडी तो लॉयन जैसी थी, and the head of man, इंसान का सर था। देखो वो कुछ ऐसे देख रहा था, a gaze blank and pitiless as the sun, मतलब वो स्पिरिटस मुंडी का स्टैच्यू कुछ ऐसी नज़रों से देख रहा था, एकदम ब्लैंक नज़रों से, आंखों से, निर्दयता से। उसकी आंखों में कोई दया नहीं थी, वो एकदम पिटिलेस था, जैसे कि सन, सूरज की तरह, जैसे सूरज अपनी आग बरसाते हुए बिल्कुल भी दया नहीं दिखाता, ठीक वैसे ही। Is moving its slow thighs, वो धीरे धीरे अपनी थाइज से, यानी कि अपने लेग्स से, अपने पैरों से रेत पर चलता है, वो मूव करता है धीरे धीरे। While all about it reel shadows of indignant desert birds. इस लाइन का मतलब है कि जब वो रेगिस्तान में धीरे धीरे चलता है तो रेगिस्तान के जो पक्षी हैं जो ऊपर उड़ते हैं रेगिस्तान में, वो आसमान में उड़ते हैं, वो डिस्टर्ब हो जाते हैं उसके चलने से, तो उनकी परछाइयाँ ऊपर उड़ते उड़ते पक्षियों की परछाइयाँ ज़मीन पर पड़ती है और फिर अचानक से the darkness drops again, अंधेरा सा छा जाता है। लेकिन अब मुझे पता है, पोएट यहाँ पर बोलते हैं बट now I know, अब मुझे पता है कि 2000 सालों की स्टोनी स्लीप लेने के बाद में, that 20 centuries of stony sleep, 2000 सालों की पथरीली नींद लेने के बाद में, वर वैक्स्ड, डिस्टर्ब हो गया to nightmare by a rocking cradle, हिलते हुए पालने की आवाज़ ने इसको तंग करके जगा दिया। एंड what rough beast, तो अब इस बीस्ट, इस रफ बीस्ट का टाइम आ गया है। आखिर वो टाइम आ चुका है, आखिर वो घंटा आ चुका है जब जीसस फिर से आएँगे। ये जानवर उस ओर बढ़ रहा है जहाँ जीसस का जन्म हुआ था, बेथलेहम में, वहीं उनका फिर से जन्म होगा। अब इस पोएम का मतलब क्या है मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। पोएट ने इस पोएम में ये बताने की कोशिश की है कि ह्यूमन बीइंग्स यानी कि हम लोग वायलेंस और अराजकता को अब कंट्रोल नहीं कर सकते, इतना बढ़ चुका है, इतने पाप बढ़ चुके हैं, अब आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है सारी चीज़ें। आज की दुनिया का एटमॉस्फेयर बिल्कुल ही ख़राब हो चुका है, पाप बढ़ चुके हैं। तो अब Second Coming होने वाली है। Second Coming का सिंपल मैसेज ये है कि अब टाइम अप हो चुका है, गॉड खुद संभालेंगे चीज़ों को। ये पोएम यीट्स ने वर्ल्ड वॉर फर्स्ट के टाइम पर लिखी थी, जब बहुत सारे देशों की लड़ाई में, इस दुनिया में जो लड़ाइयाँ हो रही थी वर्ल्ड वॉर फर्स्ट में, कितने सारे मासूम लोग मारे गए। किस तरह डेवलपमेंट के पीछे, प्रोग्रेस के पीछे हम पागलों की तरह भाग रहे हैं। तो यहाँ पर बताने की कोशिश की है कि सब धोखा है, सब भ्रम है, चीज़ें बड़े होते होते गोले की तरह आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही है कुछ इस तरह से। पहले हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को कंट्रोल करते थे, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमें कंट्रोल करती है। क्या कर लोगे? तो इस 2000 सालों में जितनी भी साइंटिफिक और नॉलेज बढ़ाई है हमने, या फिर जितनी भी डेवलपमेंट हमको करनी थी हमने कर ली, लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने हमको दिखा दिया कि हम अंदर से तो अभी भी जंगली जानवर ही हैं, खून के प्यासे हैं, खून की लहरें यहाँ वहाँ फैल गई हैं, इनोसेंस उसमें डूब चुकी है। लगता तो ये सब सपने की तरह है, लेकिन सब रियलिटी है। एक फाइनल इमेज जो पोएट ने प्रेजेंट की है, लायन की बॉडी और इंसान का सर। इस इमेज का मतलब ये है कि हम जो सोचते हैं कि पिछले 2000 सालों से हम बड़े सिविलाइज्ड हो गए हैं, हमने काफ़ी डेवलपमेंट कर ली है, तो सच तो ये है कि इंसान ने अपनी बर्बादी के बीज खुद ही बोए हैं। अब ये बीस्ट जाग गया है और एक नई एज, एज ऑफ डार्कनेस शुरू होने वाली है। ये इस पोएम का मतलब है। I hope आपको समझ में आया होगा। आज की वीडियो में बस इतना ही।